हेलो फ्रेंड्स, आपका Sharma knitting चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके लिए ये तीन साल तक के बच्चे के लिए frock लेके आई हूँ, लड़की की। ये देखिए, ये दो कलर की बनी हुई है। आपका मन है आप एक में बनाएं चाहे दो कलर में बनाएं। मेरे एक इस सब्सक्राइबर ने कहा था कि तीन साल के बच्चे के लिए आप frock में फंदे बता दीजिए, इसलिए मैं ये बता रही हूँ आपको। ये frock ऊपर से बनी हुई है, यहाँ से कॉलर बाद में बनाया गया है, यहाँ से बनी हुई है ये। इसमें मैंने 85 नंबर फंदे डाले हैं। 85 फंदे डाल के तीन तीन ये चार मैंने उल्टी उल्टी सिलाइयों का बॉर्डर बनाया है। जैसे कॉलर में बनाया है उल्टी उल्टी, चाहे सीधी सिलाई हो तो भी उल्टा, उल्टी सिलाई हो तो भी उल्टा। कॉलर अलग से बना हुआ है, इसलिए जैसे छोटे बच्चे का गले से स्टार्ट करते हैं वैसे ही स्टार्ट। फंदे डाल के यहाँ से मैंने चार सिलाइयों का बॉर्डर, आठ सिलाइयों का बॉर्डर बनाया, चार सीधी चार उल्टी, आठ सिलाइयों का बॉर्डर बनाया है, केवल उल्टा उल्टा बुन के फिर ये फंदों को डिवाइड किया है। ये देखिए, सबसे पहले आगे का पेस पांच फंदों की पट्टी, ये फिर तीस फंदे यहाँ, पैंतीस हो गए, और एक फंदे पे जाली और एक फंदे पे यहाँ जाली, बीच में ये सात फंदे हैं, एक पे जाली डाल के फिर सात फंदे, फिर जाली, फिर पैंतीस फंदे पीछे हैं, बैक के पेस में पैंतीस फंदे हैं, फिर एक जाली, फिर सात फंदे, फिर एक जाली, फिर ये तीस फंदे और ये पांच फंदों की पट्टी। इस तरह से इन्हें बनाते गए, बढ़ाते गए। जब इस चोली की लंबाई, फिर इसकी लम चोली बनाते गए। चोली की लंबाई जब साढ़े पाँच इंच हो जाए फिर इसकी आस्तीन अलग करनी है। देखिए इसमें पाँच इंच पे है, पाँच या साढ़े पाँच तक। अगर आपका बच्चा कमज़ोर है तो आप पाँच पे भी कर सकते हैं, हेल्दी है तो साढ़े पाँच करने के बाद आप इसकी आस्तीन अलग कर दीजिए। फिर तीन इंच तक आगे का पेस, पीछे का पेस और दूसरा आगे का, ये तीनों मिला के आप बुनते चले जाइए। ये देखिए तीन इंच तक बनाने के बाद आप अपनी पसंद का पैटर्न डालिए इसमें। पहले ऊपर से फंदे डाले, 85 फंदे ऊपर से डाले और बनाते चले गए। बॉर्डर बनाने का चार फन चार सिलाइयों का बॉर्डर बनाया, उल्टे उल्टे फंदों का चाहे सीधे फंदों का, जैसी आपकी इच्छा है। मैंने तो ये उल्टे उल्टे फंदों का बॉर्डर बनाया। उसके बाद फंदों को डिवाइड किया, पैंतीस आगे पैंतीस इस साइड में और बाकी बत्तीस फंदे पीछे, और सात चौदह चौदह फंदे सात फंदे इधर सात इधर आस्तीन में। इस तरह से मैंने इसका विभाजन किया है। और पाँच साढ़े पाँच इंच तक बुन के फिर इसकी आस्तीनें अलग की हैं यहाँ से। ये देखिए ये करके आस्तीनें अलग करनी है और फिर तीन इंच तक चोली और बढ़ानी है। उसके बाद इसमें घेर बनाना है। कुल लंबाई चोली की आठ इंच होती है, आठ इंच। आप चाहें तो सात भी बना सकते हैं, आठ। उसके बाद आप घेरा बनाएंगे। घेरे में कम से कम जब तक घेरा पूरा नहीं होता है तब तक अच्छा नहीं होगा, दो सौ या ढाई सौ फंदे हों, आप अपने पसंद के हिसाब से इसमें कोई भी पैटर्न डाल सकते हैं। ये देखिए, ये तीन साल, दो ढाई साल से लेके तीन साल तक के बच्चे के आराम से आ जाएगी ये frock. मैंने तो इसमें ये कलर डाला है, इस टाइप से पैटर्न डाला है, जिसको आपको जो पसंद आए आप वह डालिए। और लास्ट में बॉर्डर बना के इसे बंद कर दीजिए। जितनी लंबाई आप चाहते हैं उतना डाल दीजिए। मेरे तो इस frock की फुल लंबाई साढ़े सोलह, सत्रह इंच है, सत्रह इंच। आप चाहें इसे अठारह भी कर सकते हैं और साढ़े अठारह भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल फिट है। अगर आपका बच्चा हेल्दी है तो आप इसके फंदे बढ़ा दीजिए, और अगर नॉर्मल बच्चे हैं, नॉर्मल बेटी के लिए है ये, नॉर्मल बच्ची के लिए frock है ये, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली। पूरी frock बन जाने के बाद, आस्तीनें बनाने के बाद आप कॉलर के फंदे उठा लें। चाहे मैंने तो वही फंदे खोले हैं, सिंगल ऊन से डाले थे, वही फंदे खोल दिए। ये देखिए आपको दिख रहा है यहाँ खुला हुआ, ये यहाँ पे खोल के मैंने तब फंदे भरे हैं, फिर कॉलर बनाया है। आप चाहें बिना कॉलर के भी बना सकते हैं या कॉलर अलग से बुन के इसमें सिल सकते हैं। मैंने तो यहीं के फंदे खोल के इसी को भर लिए दोबारा से सिलाइयों में, और फिर ये मैंने तीन इंच का कॉलर बनाया है, ये देखिए। और इसमें ये आठ सिलाइयों के बाद एक एक फंदा बढ़ाया है। आठ सिलाइयों के बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ सिलाइयों के बाद पाँच सिलाइयों के बाद, सॉरी पाँच सिलाइयों के बाद मैंने एक एक फंदा यहाँ बढ़ाया है। और एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ सिलाइयों तक बढ़ाया है। पाँच के बाद आठ तक मैंने एक एक फंदा बढ़ाया है हर सीधी सिलाई में। उसके बाद तीन सिलाइयों में इसे घटाया भी है, एक एक फंदा घटाया है, तब ये इस टाइप से गोल बन जाता है। फिर सारे फंदे बंद कर दिए। ये देखिए, इस तरह से आप अपने फंदों को बढ़ा के घटा के डाल सकते हैं। अगर बच्चा आपका बड़ा है तो आप दो चार फंदे बढ़ा दीजिए, और अगर कम छोटा है तो दो पाँच फंदे कम कर लीजिए। ठीक है, अगर आपको मेरी ये frock पसंद आई है इसे लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। कृपया अपने सुझाव भी दीजिए। Thank you.